हेलो दोस्तो मैं फ्रेक्शन का वर्कसीट 3 बता रहा हूँ दोस्तो मैं इस वीडियो को री रिकोड कर रहा हूँ मैंने पहले भी बताया था तो बहुत तरह बच्छा कोमेंट कर रहा था जितना ओफलाइन में एक्स्प्लानेशन बता रहे हैं तो ओलाइन वहतना नहीं बता दोस्तो पहले मैं थुरा सा एक्स्प्लानेटर से ना hakkलता हूं यहां थेः दोस्तों 3 by 4 है दोस्तों ऊपर वाला को क्या कते हैं नुमेस्टर कते हैं और नीचे वालें को डीनोमिनेटर कते हैं नुमेस्टरoded jó थेार लेकिन यहां दो तो में देशन सब्सक्राइब यह यहा करते हैं 1 by 2 यह box है by 4 पहला में तर यह है दोस्तों कि दोस्तों यह जो है ने चाहे multiply हुआ होगा या divide हुआ होगा मतलब addition और subtraction नहीं होता है है यह जो equivalent fraction जो निकालते हैं हम लोग यह चाहे multiply हुआ होगा या divide हुआ होगा तो देखिए 2 को क्या करेंगे जो 4 होगा इसका मतलब 2 से multiply होगा 2 2 जा 4 तो 1 को भी 2 से multiply करेंगे 1 2 जा 2 यह box हमें 2 होगा दूसरा method यह है मैं बता जाता हूँ पहले दोनों method उसके बाद हम लोग यही method से बनाएंगे सारे को दूसरा method यह है कि 1 by 2 तो दोस्तों यहां box निकलना है तो दोस्तों इसको multiply करते हैं और इसको multiply करते हैं बराबर आना चाहिए तो 4 को 1 से multiply करेंगे तो 4 होगा 2 को किस से multiply करेंगे जो 4 होगा तो 2 जा 4 इसका मतलब 2 होगा मतलब इस दोनों को multiply करते हैं और इस दोनों को multiply करते हैं तो बराबर आना चाहिए इक्वल टू आना चाहिए तो यह कि यह method है तो हम लोग यह method से बनाएंगे चलिए यह number तो बना दिये यह 9 दोस्तो 42 हुआ है numerator में denominator खाली है तो 7 दोस्तो जिस से दिया वसी से compare करेंगे 7 को किस से multiply करेंगे जो 42 होगा तो 6 जा तो इसको भी 6 है कि 9 6 जा 54 इतना हुआ होगा उसके बद c बता जे उसके बद d बता रहा हूँ पहले मूर लेता हूँ दी में है 3 by 5 equal to 24 by box दोस्तो इसमें numerator दिया हुआ denominator खाली है तो 3 को क्या करेंगे जो 24 होगा तो 8 से multiply करेंगे तो 5 को भी क्या करेंगे 8 से multiply करेंगे तो 5 8 जा 40 हो जाएगा इसमें उसके बाद है इनमर में है 12 15 और यहां फिर box है numerator खाली है दोस्तो 75 तो 15 को क्या करेंगे जो 75 होगा तो 5 से multiply करेंगे तो इसको भी 5 से करेंगे तो 5 से करेंगे तो क्या होगा 12 5 जा 60 next है E के बाद F 27 by 30 9 by box है दोस्तों यहां देखिए 27 को किसे multiply करेंगे जो 9 होगा कभी नहीं यह वाला है इसका मतलब यह multiply नहीं यह divide हुआ किस से तो 3 से divide हुआ अच्छा आप सोचने कैसे हमको पता चला इससे इसको डिवाइड की ती यह वाला पता चलिया तो इसको भी 3 से क्या करतेंगे डिवाइड जो चीज़ नुमिरेटर में किये हैं वो चीज़ डिनुमिरेटर में भी करना है तो 30 को 3 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हम लोग को कितना 10 दोस्तों मैंने शुरू में भी बताया था इकुवाइड फ्रेक्सर निकालने के लिए चाहे मल्टिप्लाय करते हैं या डिवाइड करते हैं इसके अलब आप कुछ नहीं कर सकते हैं एडिसन सब्टरेस निसमन नहीं होता उसके बाद जी नमर बताओ 45 by 81 है box by 9 यही है दोस्तों यहाँ देखिए 81 को क्या करेंगे जो 9 होगा इसका मतलब 9 से डिवाइड होगा इसको भी 9 से करेंगे डिवाइड तो 45 को 9 से करेंगे तो क्या होगा 5 होगा उसके बाद h नमर बता रहूं है 20 by 60 box by 12 दोस्तों यहाँ पर देखिए 60 से 12 बना है इसका मतलब क्या होगा 5 से डिवाइड होगा तो इसको भी 5 से डिवाइड करेंगे तो क्या आजाएगा 4 आजाएगा अगला बता रहे हैं उसके बाद 2 नमर बता रहूं दोस्तों find the equivalent fraction of 1 by 3 1 by 3 का equivalent fraction निकालना है ए नमर में है तो पहला ए नमर बता रहूं numerator 5 इसका मतलब यहाँ numerator क्या होगा दोस्तो numerator में 5 दिया होगा है तो दोस्तो यहां को किस से 5 होगा तो 5 से multiply होगा तो 3 को भी 5 से multiply करेंगे तो 5 3 जा 15 दोस्तो ए नमर का 15 एंसर आया अब फिर 2 नमर बता रहूं तो फिर इसका भी यही question का है 1 by 3 लिख दिये यह denominator 18 इसका मतलब यहां 18 भरेंगे यहां box भरेंगे 3 को किस से multiply करेंगे जो 18 होगा तो 6 से तो 1 को भी किस से करेंगे 6 से multiply है 1 6 होगा दोस्तो यह B number बताया अब C number में क्या है 1 by 3 दोस्तो यह numerator बोला है numerator मतलब उपर वाला denominator खाली है तो 1 को 11 से multiply करेंगे तब ही न 11 आएगा तो 3 को भी 11 से multiply करेंगे तो 11 3 जा 33 होगा यह 2 number का सारा बता दिए 3 number में है chain into 5 by 9 into equivalent fraction with denominator कितना है तो 5 by 9 denominator मतलब divide में नीचे वाला 54 है तो 9 क्या करेंगे 9 6 जा 6 से multiply करेंगे तो इसको भी 6 से multiply करेंगे तो 5 6 जा 30 हो जाए यह सब्सक्राइब हो दसता उसका बाद है 4 number बता रहा change 20 by 28 20 by 28 into an equivalent fraction with numerator 5 मतलब उपर वाला numerator 5 बनाना है तो denominator क्या होगा दोस्तो देखे 20 से 5 कैसे आ सकता है किस से तो 4 से इसको भी क्या करेंगे 4 से divide करेंगे तो 4 से divide करेंगे तो कितना हो जागा 7 7 फोर्जा 28 होता है दोस्तो अगर मेरे चैनल में नए है तो subscribe कर लिजे दोस्तो अगर आपको कैसा लगा वीडियो कोमेंट करके जरूर बताइएगा तैंक्यू पर वाचिंग वीडियो कर दोस्तो अगर वीडियो